जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। सामान्य हिंदी से एक और उपयोगी क्लास टॉपिक रहेगा हिंदी वर्णमाला। हिंदी वर्णमाला से टॉप के चालीस सवाल, टॉप के चालीस, जो कि आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है, आपके एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से फंस जाएगा। सबसे पहला सवाल देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? देखिए एक वर्ड आया है भाषा। सबसे पहले मैं आपको इसको बताता हूँ कि भाषा किसे कहते हैं। तो देखिए भाषा जो है वो हमारे विचारों के आदान प्रदान का साधन है, जो कि हिंदी व्याकरण के तहत अध्ययन कराया जाता है, अंग्रेजी व्याकरण के तहत अध्ययन कराया जाता है कि लैंग्वेज या भाषा क्या है। ये ग्रामर क्या है? ग्रामर हमें शुद्ध बोलना, शुद्ध लिखना, शुद्ध पढ़ना सिखाती है। और भाषा क्या है? भाषा हमारे विचारों के आदान प्रदान का साधन है। आप पूछ रहा है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। देखिए भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण, याद रखना। अगर आपसे पूछे भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई कौन सी है, तो देखिए यहीं पे आंसर हो जाएगा लिखित इकाई पे वर्ण। अगर पूछे भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई कौन सी है, केवल मुख के द्वारा जिसका उच्चारण होता है, तो वर्ण का दूसरा रूप ध्वनि भी है दोस्त, ठीक है ना, याद रखना। लेकिन ध्वनि मौखिक रूप है और लिखित रूप है वर्ण। अब मैं यहाँ आपको थोड़ा सा ग्राफ बना के चलता हूँ। भाषा की सबसे छोटी इकाई तो वर्ण हो गया, लेकिन भाषा की अगर ये आ जाए सबसे बड़ी इकाई कौन सी, सबसे बड़ी पूर्ण इकाई, पूर्णतः इकाई, अगर ये क्वेश्चन भी आ जाता है तो किस प्रकार से हल करोगे? तो भाषा की सबसे बड़ी इकाई होती है दोस्त वाक्य, वाक्य से छोटी इकाई होती है उपवाक्य, ध्यान देना। उपवाक्य से छोटी इकाई होती है पदबंध, पदबंध से छोटी इकाई होती है पद या शब्द, और शब्द से छोटी इकाई होती है अक्षर, और अक्षर से सबसे छोटी, जो अक्षर से छोटी इकाई होती है वर्ण, और यही भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है दोस्त। तो ध्यान देना इस टॉपिक पे। आगे आइए, वर्णमाला किसे कहते हैं? सवाल नंबर है दो। देखिए वर्णमाला में मूल रूप से बावन वर्ण हैं, जिसमें ग्यारह मूल रूप से स्वर हैं, ठीक है ना। और अगर मैं बात करता हूँ व्यंजन की तो तैंतीस व्यंजन हैं मूल रूप से, कुल मिला के बावन वर्ण हैं। तो वर्णमाला दोस्त किसे कहते हैं? शब्द के समूह को, वर्ण के संकलन को, शब्द गणना को, या वर्णों के व्यवस्थित समूह को। तो राइट आंसर जाएगा वर्णों के व्यवस्थित समूह को ही, ग्रुप को ही वर्णमाला कहा जाता है। अगला सवाल करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी कंठ्य ध्वनियां हैं? कंठ्य का मतलब जिनको बोलने में आवाज़ गले से आती हो, गले से आती हो। तो मैंने इसमें आपको बताया था कि पूरा क वर्ग कैसे कंठ्य है, पूरा क वर्ग क, ख, ग, घ और ये वाली ण, है ना, ये वाली ल जिसकी साइड में बिंदी होती है, ये वाली, ये कंठे होते हैं। इसके साथ साथ में दोस्त दो, क्या आता है, इनके साथ साथ में दो स्वर आते हैं, ए और आ, ये भी दोनों कंठे ही होते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम देखें के और ख का मेल तो ए विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा, इसी में कंठे ध्वनियाँ दे रखी हैं। आगे बढ़ते दोस्त, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं, अर्थात जिनको बोलने में आवाज़ मूर्धा से आती हो। मूर्धा ऐसी किरीट व्यंजन यानी जिह्वा के लचीले, है ना, जिह्वा के लचीले के समान हिस्से से उच्चारित होता है। ठीक है, बताइए कौन सा है मूर्धन्य व्यंजन जो मूर्धा से वॉइस आती है, मूर्धा से वॉइस आती है। तो देखिए इसमें मैंने आपको लिखाया था, है ना, इसमें आपको मैंने बताया था ऋषि, और ऋषि कर रहा था रट, रट मतलब ध्यान में थे या ऋषि आपने टर्र कर दिया, पूरा का पूरा टे वर्ग, इसके साथ साथ में रे और ये ऋषि स्वर, ये सभी मूर्धन्य व्यंजन में आते हैं। तो लिख रहा हूँ टे, ठे, डे, ढ और ये वाला ण, ये इसमें आएगा आपका, ठीक है, टे, ठे, डे, ढ, ण। तो इस पर हिसाब से देखें तो ये रहे यहाँ पे मूर्धन्य व्यंजन, ऑप्शन नंबर सी में बिल्कुल राइट है। चलिए सवाल नंबर पाँच करिए, निम्नलिखित में से अल्प प्राण व्यंजन कौन सा है जिनको बोलने में हमारे प्राण कम खिंचे हैं। तो अल्प प्राण की पहचान है एक तीन पाँच, प्रत्येक वर्ग का पहला व्यंजन, तीसरा व्यंजन, पांचवा व्यंजन, इसके साथ साथ में ये रे ल व, ये सभी अल्प प्राण में जाती है दोस्त कंडीशन। तो इस हिसाब से देखें तो देखो पहला व्यंजन क और तीसरा व्यंजन ग, तो ये इसे लेकर जा रहा है अल्प प्राण की ओर, ठीक है। और जो जितने भी स्वर हैं, जितने भी स्वर हैं वो सभी के सभी क्या हैं दोस्त, वो भी सभी के सभी अल्प प्राण ही हैं, ठीक है ना। तो याद रखना, इस हिसाब से अगर हम देखें तो ये भी इसमें आंसर हो सकता है। तो इसका आंसर आप लोग ए व बी दोनों कर सकते हैं, क्योंकि सभी स्वरों को अल्प प्राण में काउंट किया जाता है, याद रखना, ठीक है भैया। और सभी स्वरों को सघोष में भी काउंट किया जाता है, लेकिन वो अलग है, ये अलग है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से नासिक्य व्यंजन कौन सा, अर्थात जिसको बोलने में आवाज़ नासिका से आती हो। तो प्रत्येक वर्ग का पंचम व्यंजन, पंचम व्यंजन का मतलब एक तो ये वाला, ठीक है ना, एक ये अइयाँ, एक ण, एक न और एक हो गया मैं। जो प्रत्येक वर्ग का पंचम व्यंजन है यही नासिक्य है, जिसका उच्चारण नासिका नाक से होता है, जिसे नरम तालु को नीचे लाकर उत्पन्न किया जाता है, ठीक है ना। तो सही आंसर जाएगा आपका बी विकल्प के साथ में, याद रखना। आगे बढ़ते सवाल नंबर सात की तरह, सवाल नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं। ए और ये जो आई जो दे रखा है, इसका उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? रेलवे ने पूछा था कहाँ से इसका उच्चारण स्थान होता है। नासिक्य, नासिक्य तो है नहीं। मूर्धन्य में ट वर्ग, ओष्ठ्य में कौन सा जाएगा? पूरा प वर्ग, प वर्ग में भी नहीं आता। तो ये कंठ और तालव्य से आती है। कंठ और तालु मैंने आपको बताया था कि आपकी कंठ यानी गले की शेप कुछ इसी टाइप की है। तो कंठ और ताल है ना, ए कुछ ऐसे आवाज़ बोलोगे जब मान के चलो रागनी वगैरह गाओगे तो उस समय ताल आ जाती है, ठीक है ना। जिन वर्णों का उच्चारण स्थान कंठ एवं तालु दोनों से संयुक्त रूप से होता है उन्हें कंठ तालव्य कहते हैं। अब ये दोनों कंठ तालव्य ही हैं, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, हिंदी वर्णमाला में आयोग वह वर्ण कौन से हैं? आयोग वह वर्ण अर्थात जो अयोग्य होते हुए भी साथ चलते हैं, स्वर में भी काउंट हो जाते हैं और ये व्यंजन में भी काउंट हो जाते हैं, ठीक ना। आयोग वह व्यंजन इनको कहते हैं। कौन कौन सा? एक तो ये आयोग वह है और एक ये वाला, ये दोनों आयोग वह व्यंजन है, याद रखना। किसी के ऊपर अंक बिंदी है तो वो आयोग वह है, किसी के पीछे दो बिंदी है तो वो आयोग वह व्यंजन वहाँ पे इस्तेमाल किया गया है, ठीक ना भैया, याद रखना। तो यहाँ आपका डी विकल्प बिल्कुल इस सवाल का राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से बताइए कि किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है। द्वित्व व्यंजन की पहचान क्या होती है? एक जो पहला व्यंजन होता है वो हलंत होता है, आधा होता है। दो व्यंजन आएंगे एक जैसे, जो पहला व्यंजन होगा वो आधा होगा और जो दूसरा वाला होगा वो पूरा होगा। देखिए जैसे दिल्ली में, दिल्ली आधा, अगला व्यंजन आधा है, बाद वाला व्यंजन पूरा है। जैसे कि एक वर्ड लिख जाए गिल्ली, इस प्रकार से पहला व्यंजन आधा, दूसरा व्यंजन पूरा। तो द्वित्व व्यंजन, दो व्यंजन एक जैसे आएंगे, एक आधा होगा और एक पूरा होगा, इसकी यही पहचान होती है दोस्त। आगे बढ़ते हैं, तीनों प्रकार की स और है, ये कौन से व्यंजन कहलाते हैं? ये कौन से व्यंजन कहलाते हैं? देखिए ऊष्म संघर्षी व्यंजन भी कहलाते हैं। मैंने आप लोगों को ये भी ट्रिक याद कराई थी, ऊष्म षटकोण आ रहा है तो ये जो षटकोण है ऊष्म संघर्षी भी है, इसे हम लोग संघर्षी भी बोलते हैं, याद रखना। स्पर्शी नहीं बोल सकते, संघर्षी बोलते हैं। संघर्ष जिनको बोलने में ऐसा हो जाएगा, हमारे जो स्वर यंत्र है ना उनमें मार्ग सकरा हो जाएगा। सकरा होने के साथ साथ में फिर जो आवाज़ है वो अच्छे से नहीं निकल पाएगी, या अगर आएगी भी तो गर्म हवा के संचार के साथ आएगी, तो वो फिर संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। संघर्ष के साथ वॉइस निकलेगी इसमें, याद रखना। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ग्यारह की तरफ। निम्नांकित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन कौन सी हैं। देखिए पहले ये वर्णमाला में शामिल नहीं थी नवीन विकसित ध्वनियाँ, लेकिन इनको अरबी फारसी से लेके शामिल किया गया। तो अरबी फारसी से इन्हें लेके शामिल किया गया, ए विकल्प में बिल्कुल सही है। लेकिन इनके सामने कुछ इस प्रकार की बिंदी लगी रहती है, ये इस प्रकार की बिंदी यहाँ पे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। यही नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं। इनकी मूल संख्या पाँच है, कुल संख्या छः है, याद रखना।
आगे बढ़ता हूँ सवाल नंबर बारह की तरफ। निम्नांकित में से कौन सा घोष वर्ण है? घोष का ही दूसरा नाम सघोष है। सघोष याद रखना ये चीज़ भी, ठीक है ना। कै ख ये सामने ऑप्शन जो दे रखे हैं इनमें से घोष वर्ण बताइए कौन कौन सा है। तो देखिए घोष वर्ण की मैंने पहचान आप लोगों को बताई थी, प्रत्येक वर्ग का तीसरा व्यंजन, चौथा व्यंजन और इसके साथ साथ में पांचवा व्यंजन, इसके साथ साथ में ये रे ले वे और इसके साथ साथ में आएगा है, ये रे ले वे और एक आएगा इनके साथ साथ में है। अच्छा, इनकी जो संख्या होती है सघोष की वो होती है इकतीस। अगर मैं बात करता हूँ, अगर, अगर मैं बात करता हूँ आघोष व्यंजन की, आघोष जिनको बोलने में स्वर यंत्रियों में वाइब्रेट ना हो, कंपन ना हो, ठीक है ना, तो अघोष व्यंजन की संख्या होती है दोस्तों तेरह। पहला व्यंजन प्रत्येक वर्ग का और दूसरा व्यंजन, इसके साथ साथ में तीनों प्रकार की सलजम, षटकोण और सपेरा, ये वाली तीनों प्रकार की स इसमें जाएगी, तो ये दस तीन तेरह संख्या इनकी हो जाती है और है जाती है आपकी सघोष के साथ में। अब आप लोग अपने ऑप्शंस पे विचार करिए कि ऑप्शन कौन सा है। देखिए ख तो दूसरा नंबर का व्यंजन है, च पहले नंबर का व्यंजन है, थ अगले नंबर का व्यंजन है, यहाँ पे मैं ही है अकेला जो यहाँ पे घोष वर्ण की तरफ जाएगा। आगे बढ़ता हूँ, कौन सा निम्नलिखित में से अमानक वर्ण है? अमानक अर्थात जिसे मान नहीं दिया गया है, तो ये रहा मैं। देखिए अगर आपसे पूछे ना तो प्रॉपर ये रूप होता है, लेकिन फिर ये ऐसे इस प्रकार से लिखा नहीं जाता, इस प्रकार से टाइप नहीं हो सकता, तो इस वजह से हमको मैं उत्तर करना होता है दोस्त, याद रखना, ठीक है ना, वरना ये है अमानक वर्ण जो मैंने लिखा है। आगे बढ़िए, क ग ज और फ, इनके सबके सामने मैं बिंदी लगा रहा हूँ, ये ये देखो इस प्रकार की बिंदी लग जाएगी। ये ध्वनियाँ किसकी हैं? तो ये मैंने बताया था अरबी फारसी से शामिल की हैं, ऑप्शन बी यहाँ आपका बी विकल्प है। आगे देखते हैं हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है। सवाल नंबर पंद्रह बहुत ही अच्छा सवाल है। तो ऑलरेडी बताया है मैंने, हिंदी में मूल वर्णों की संख्या है बावन, है ना। इस प्रकार से अगर हम देखें तो ऑप्शन सी सही है, जिसमें ग्यारह मूल रूप से स्वर हैं, तैंतीस मूल रूप से व्यंजन हैं, दो उत्क्षिप्त व्यंजन हैं, दो आयोगवाह हैं, चार संयुक्त अक्षर हैं, संयुक्त व्यंजन हैं, ठीक ना। इस प्रकार से अगर हम मिलाएंगे तो इनकी संख्या बावन बैठ जाएगी, याद रखो। आगे बढ़ता हूँ, छत्रक ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? छत्रक मूल स्वर, घोष वर्ण, संयुक्त वर्ण या तालव्य। तो जो छत्रक मैंने आपको बताया था, छत्रक, त्रय, त्रिशूल, ज्ञानी और श्रेयसराब, ये चार हैं संयुक्त व्यंजन बोले जाते हैं, याद रखना। तो संयुक्त वर्ण है। छत्रक किस किस के मेल से बना हुआ है? इसमें आधा कै प्लस षटकोण है, याद रखना। त्रय त्रिशूल आधा तय प्लस र के मेल से। ज्ञानी जो बना हुआ है ये बना हुआ है ज्ञानी आधा जय प्लस अय्या के मेल से, और सहस्राब जो है सलजम प्लस र के मेल से बना हुआ है। ठीक है भैया, ये कुछ इस प्रकार से मेल बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं, हिंदी शब्दकोश के अनुसार छत्रक का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? ये एग्जाम में आ चुका है, तो याद रखना छत्रक का जो क्रम आता है वो कै वर्ण के बाद आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ज्ञानी वर्ण किस वर्ण के संयोग से बना हुआ है? जस्ट ए सेकंड में बता के निपटा हूँ आप लोगों को। ज्ञानी जो वर्ड है इसमें आधा जय है प्लस अय्या के मेल से मिलके बना हुआ है, तो बी विकल्प इस सवाल का दोस्त राइट है। सवाल नंबर उन्नीस देखिए, आघोष वर्ण कौन सा है? आघोष वर्ण की मैंने पहचान बताई थी, प्रत्येक वर्ग का पहला व्यंजन और दूसरा व्यंजन, इसके साथ साथ में सलजम, षटकोण और सपेरा, ये अघोष वर्ण है जिसकी संख्या तेरह होती है। सभी स्वर सघोष होते हैं दोस्त, याद रखना। इस हिसाब से देखें, इस हिसाब से देखें, देखिए स लिख तो दिया मैंने, ये रहा यहाँ पे, बिल्कुल सही सही है। ठीक है, आगे आइए सवाल नंबर बीस, गह का उच्चारण स्थान कौन सा है? क ख ग घ, और मैंने आपको बताया था कंठे है, है ना। कौन सा है, कौन सा है भाई? कंठ है, क्योंकि प्रत्येक वर्ग का पहला, पहला जो प्रत्येक वर्ग का नहीं, जो हमारा क वर्ग होता है क ख ग घ, वो कंठे ही होता है दोस्त, याद रखना। आगे बढ़ता हूँ, इनमें से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? मैंने संयुक्त व्यंजन अभी आपको बताया था, छत्रक, त्रिशूल, ज्ञानी, सहस्राब। अब ज्ञानी वर्ड आया है, यही यहाँ पे क्या है दोस्त, यही यहाँ पे संयुक्त व्यंजन है। अब इसका प्रॉपर रूप दिखाऊं तो आप लोग प्रॉपर देखेंगे किस किस के मेल से बना हुआ है। आधा जय प्लस अय्या प्लस ए के मेल से बना हुआ है, याद रखना ये है इतना इसमें। आगे बढ़ते हैं, निम्नांकित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? उच्चारण की दृष्टि से कौन सा दंत्य नहीं है? दंत्य मतलब तय थ द ध, है ना, दंत्य मतलब दांत, दंत्य मतलब दांत, तो किसका उच्चारण स्थान दांत से नहीं होगा दोस्त, ये बताइए। ये रहा टे, टे मूर्धन्य में जाता है, देखिए ते थे दे धे न सब आ रहे हैं इसमें, लेकिन टे नहीं आएगा, टे का उच्चारण स्थान मूर्धन्य से होता है। अब जो दंत्य हैं वो कौन कौन से हैं, मैं लिख रहा हूँ तय थे, क्योंकि तख्ती लगी दांत में, तय से तख्ती दांत में लगी दंत, तय थे दे दह न ले से, ये है, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, जिन शब्दों के अंत में ए आता है उन्हें क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जिन शब्दों के अंत में ए आता है उन्हें अकारांत नाम दिया जाता है दोस्त, याद रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, छत्रक वर्ण किस वर्ण के योग से बना हुआ है? छत्रक जो है वो किस किस के योग से बना हुआ है? देखिए गलत है यहाँ पे, हलंत कर लेना इस कै को, क्योंकि जो छत्रक बना होता है कै प्लस षटकोण, इसमें आधा कै होता है, तो इस हिसाब से देखें तो ए विकल्प आपका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। आगे हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? देखिए अगर ग्यारह ऑप्शन में है और कुल संख्या भी पूछा है तो ग्यारह ही उत्तर करना आप लोग। आगे बढ़ते हैं, निम्नांकित में से स्वर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? देखिए ये भी स्वर है, ये भी स्वर है, ये भी है, ये वाला नहीं है, ये नासिक्य व्यंजन, नासिक्य व्यंजन है, याद रखना। ट वर्ग का व्यंजन कौन सा है इसमें से नहीं है? ट ठ ड ढ, देखो ये रग है, घ नहीं है, क ख ग घ में आएगा ये, इसलिए कंठे में जाएगी इसकी, याद रखोगे, ठीक है। अगला सवाल नंबर अट्ठाईस, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? जस्ट सेकंड में बता के निपटाऊं आप लोगों को, कितनी संख्या है? तैतीस। पश्च स्वर कौन सा है जिसकी पीछे से आवाज़ निकलती है? तो देखिए मैंने आपको याद भी कराया था, ये पीछे आ, पीछे आ, पीछे आ, अग्रिय है ना, ई ई ए ए, ये ये वाला ए, ये अग्रभाग से, मध्य भाग से ए, बाद बाकी बचे हुए पीछे पीछे आ, पीछे आ, इस हिसाब से तो आ पश्च में आ था यहाँ पे। आगे ये निम्नलिखित में से कौन सा आयोग वह है? आयोग वह पहचानिए कौन सा है, बताया है मैंने। विसर्ग को आयोग वह कहते हैं, यानी ये वाली कंडीशन को, कभी ऐसे भी पूछ सकता है। छह ध्वनि का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? छह छाता कहाँ से उच्चारित होगा ये छह छाता? च छ जय जय, चम्मच से, चम्मच लगी तालू में, तालू से उच्चारित होगा ये, यानी कि च छ जय झ अय्या ये और से, चम्मच लगी तालू में, आवाज आई ई ई स्वर, ई ई स्वर भी उच्चारित होते हैं, यस आई ये और से भी उच्चारित होते हैं। वर्णमाला पढ़ा रखी है, डिटेल से पढ़नी है तो आराम के साथ जाओ पढ़ो, ठीक है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट। निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन है? छत्रक, त्रिशूल, ज्ञानी, सहस्राब। संयुक्त व्यंजन नहीं है पूछ रहा है। छत्रक भी है, त्रिशूल भी है, ज्ञानी भी है, षटकोण नहीं है भाई, पकड़ लिया। आगे बढ़ो, तालव्य व्यंजन, चम्मच लगी तालू में, पूरा च वर्ग होगा तालव्य, च वर्ग च छ जय झ, ये तालव्य हैं। टे ठे डे ढ ये मूर्धन्य हैं। ते थे दे धे न ये दंत्य हैं। पे फे बे भे ये ओष्ठ व्यंजन है, याद रखना, जिनको बोलने में हवास होठों से आती है। ये रे लेवे किस वर्ग के व्यंजन हैं? सवाल नंबर चौंतीस। तो ये रे लेवे का मैंने बताया था अंदर के स्थान, लव वर्ड आ रहा, लेवे लव, लव की फीलिंग अंदर से आती है, अंतस्थ है।
आगे बढ़िए, अनुनासिक का संबंध किससे होता है दोस्त? अनुनासिक का संबंध, अनु मतलब साथ में, नासिक मतलब नाक, तो नाक व मुंह दोनों से होता है, याद रखना ये चीज़। आगे बढ़ते हैं, अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? अनुनासिक व्यंजन प्रत्येक वर्ग के पंचमा अक्षर, जो नासिक्य भी बोलते हैं, अनुनासिक भी होते हैं, वो नासिक्य भी होते हैं दोस्त, याद रखना ये चीज़, ठीक है। अगले सवाल पे आ जाइए, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो मैंने बताया था हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है दोस्त, ग्यारह। कंठोष्ठ ध्वनि का उदाहरण कौन सा है? कंठ प्लस ओष्ठ, ओष्ठ मतलब होठों से जिसकी वॉइस आएगी, कंठोष्ठ। कंठोष्ठ में कौन सा है? देखिए ये, ये कंठो, मैंने बताया था आपको कंठ ओ ओ ओ और ये वाला औ, ये और मैं रे काट देना, ये वाला ओ है कंठोष्ठ, ठीक है, याद रखना। कंठ प्लस ओष्ठ से आएगी इसकी आवाज़, ओष्ठ मतलब होठों से, गले और होठ दोनों से। उनतालीस नंबर क्वेश्चन, भाषा निर्माण की इकाई कौन सी है? तो देखिए भाषा निर्माण की इकाई ध्वनि से बना शब्द, शब्द से पद, पद से वाक्य बनेगा, इस प्रकार से डी विकल्प बिल्कुल राइट है दोस्त, याद रखना। आगे बढ़िए, निम्नांकित में से उच्चारण के आधार पर कंठ से लेकर मुख विवर में उच्चारित ध्वनियों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो देखिए मैंने आपको बताया था कचट तप, कंठ, तालव्य, वृत्तस्य, दंत, ओष्ठ। ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, ये आ सकता है। कंठ्य, वृत्तस्य, दंत और ओष्ठ। आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, प्रयत्न के आधार पर लय किस प्रकार का व्यंजन है? रे का पूछा जाता है, रे, ये रे प्रकंपित व्यंजन है, लुड्डित व्यंजन है। लय पूछा जाता है तो पास ला, पार्श्विक व्यंजन है, याद रखना। तो इकतालीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आपकी जो वीडियो है वो समाप्त हो गई है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगला टॉपिक आएगा दोस्त संधि, संधि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में कल शाम फिर। Thank you, bye, जय हिंद।